तो हेलो एंड welcome again दोस्तों, mission Raniganj, Fukrey 3 और जवान ने कल जो सिनेमा डे में, नेशनल सिनेमा डे में कल धूम मचाई है, बाय गॉड अमेजिंग, क्योंकि ऐसी कलेक्शन किसी हॉलीडे में नहीं देखने को मिलती है, इवन सैटरडे संडे में भी नहीं देखने को मिलती है, क्योंकि ये तीनों ही मूवी ज़बरदस्त तरीके से कलेक्शन लेके आई हैं।
Hello and welcome mission Raniganj और सिनेमा सिनेमा आई है ऐसी कलेक्शन मिलती है। तीनों ही ज़बरदस्त लेके आई
अगर मैं तीनों का कलेक्शन बताऊं, कल नेट इंडिया से कितना आया है, लगभग में लगभग 15 से 16 करोड़ की कमाई ये तीनों मूवी करके लाई हैं।
कल में करोड़ करके लाए
अराउंड में किसी के 4 करोड़, किसी का 4.5 करोड़, किसी का 4 करोड़ या फिर 5 करोड़ के आसपास ऐसी कलेक्शन हमें देखने को मिली है।
चार करोड़ के
जबकि mission raniganj और Fukrey 3 का तो चलो बनता है, क्योंकि ये नई ताज़ी फिल्में हैं।
को मिली है।
Fukrey 3 को अभी मात्र 16 से 17 दिन हो रहे हैं और mission raniganj को 8 से 9 दिन हो रहे हैं।
से नौ दिन हो लेकिन जवान
लेकिन लेकिन जवान कल 37वें दिन तक आते आते इस मूवी ने इन दोनों मूवी के इन दोनों मूवी की ना कि बराबरी करी, बल्कि इनको ज़बरदस्त तरीके से टक्कर भी दिया और इन्हीं के बराबर कलेक्शन लेके आई है।
मूवी दोनों के बराबर
और I think maybe maybe mission Raniganj को तो शायद ये पछाड़ चुकी थी कल, वो आज ऑफिशियल रिपोर्ट जब आएगी तो पता लग जाएगा। लेकिन अभी बात करेंगे तीनों की box office collection के बारे में। अभी तक Fukrey 3, mission raniganj और जवान ने कितना कलेक्शन कर लिया है शुरुआत से लेकर आज एंड ऑफ the day तक, मतलब आज रनिंग डे तक, आज सैटरडे तक ये तीनों मूवी कितनी कमाई कर चुकी हैं।
के बारे में अभी तक और जवान कर लिया शुरुआत रनिंग
तो पहले mission raniganj की बात करेंगे, जिसे टोटल बजट 55 करोड़ के खर्चे पर बनाया गया है और ओपनिंग इसकी रही थी 2.80 करोड़ के साथ।
की बात करोड़
डे 3 संडे का पड़ा था और संडे का फुल फायदा उठाया, 5 करोड़ की कमाई ये लेकर आई थी नेट इंडिया से और पहले 3 दिन में 12.6 करोड़ का नेट इंडियन कलेक्शन ये मूवी कर चुकी थी।
फ़ायदा उठाया इंडिया से और पहले तीन दिन
इसी के साथ पहला हफ्ता शानदार तरीके से कंप्लीट करते हुए पहले 7 दिन में नेट इंडिया से 18.25 करोड़ की ह्यूज कलेक्शन कर चुकी थी और इसी के साथ ग्रॉस कलेक्शन लगभग 22 करोड़ के आसपास हो चुका था। और पूरी दुनिया से ये मूवी पहले हफ्ते में end of the first week 25 crore की कमाई अपने खाते में रख चुकी थी, जो कि बहुत निराशाजनक वाले बॉक्स ऑफिस कलेक्शन है, क्योंकि अक्षय कुमार के मेन लीड में होने के बावजूद ऐसी कलेक्शन हम उम्मीद नहीं कर रहे थे।
से and के बाद
और mission raniganj को बहुत अच्छे रिव्यू मिल रहे हैं, ऐसा नहीं है कि इसे निगेटिव रिव्यू मिल रहे हैं, बहुत अच्छे रिव्यू मिल रहे हैं। इवन हर एक यूट्यूबर्स ने ज़बरदस्त रिव्यू दिए हैं, पब्लिक की तरफ से बहुत पॉजिटिव रिव्यू मिल रहे हैं। तो मूवी का कंटेंट अमेजिंग है, बहुत दमदार है। लेकिन वही बात है ना कि अभी आते आते यहाँ तक आते आते लोगों की जेब में हो चुका है पैसा कम।
आते है पैसा कम।
क्यों? क्योंकि ब्लॉकबस्टर पे ब्लॉकबस्टर मूवीज आ रही है। गदर 2 के टाइम पर ख-, पैसा खर्च किया, ओ एम जी 2 के टाइम पर मूव-, लोग मूवी देखने गए, जवान की लोगों ने डबल ट्रिपलिंग कर दी है, इसके बाद और भी मूवीज आई।
मूवी और भी मूवी
तो इसी बीच में अब लोगों के पास जो है कि पैसे की कमी हो चुकी है, तो इतनी महंगी टिकट में लोग जाना पसंद नहीं कर रहे। बस यही एक रीज़न हो सकता है, क्योंकि मूवी को रिव्यू बहुत अच्छे मिल रहे हैं पब्लिक की तरफ से भी और हर एक की तरफ से क्रिटिक्स ने भी अच्छे रिव्यू दे रखे हैं।
हो सकता है।
तो कल day 8 national cinema day की अगर बात करें तो कल आया है नेट इंडियन कलेक्शन से साढ़े चार करोड़ का आंकड़ा इस मूवी के नाम पर और टोटल नेट कलेक्शन अब हो जाता है कल एंड ऑफ the day तक साढ़े बाईस करोड़ और ग्रॉस हो जाता है साढ़े सत्ताईस करोड़ और पूरी दुनिया से ये मूवी कल एंड ऑफ the day तक इकतीस करोड़ की कमाई करते नजर आ रही है। बात करें आज यानी डे नाइन में कैसी ग्रोथ है, तो आज है सैटरडे और आज तो ज़बरदस्त तरीके से इस सैटरडे का फ़ायदा उठाएंगे क्योंकि सैटरडे संडे में ग्रोथ हाई जाती है। यहाँ पर बहुत से लोगों का हॉलीडे होता है, सैटरडे ऑफ होता है और संडे तो ऑफ होता ही होता है। तो आज की ग्रोथ अगर मैं बताऊं, आज सैटरडे डे नाइन की ग्रोथ मैं बताऊं तो आज नेट इंडिया से तीन करोड़ की कमाई करते नजर आ रही है। वही बात ना कि अभी आते आते ये मूवी इतनी कम कमाई कर, करते नजर आ रही है, जबकि इस टाइम पे इसे आठ से नौ या फिर दस करोड़ की कमाई करते होना चाहिए था, क्योंकि मूवी को कोई ज़्यादा दिन नहीं हुए हैं, मात्र नौ दिन पुरानी मूवी है ये और पूरी दुनिया से आज साढ़े चार करोड़ की कमाई करते नजर आ रही है। वही चीज़ अगर मैं आपको बताऊं तो ओवरसीज़ से इसका बहुत गंदा रिएक्शन देखने को मिल रहा है। लगभग साढ़े तीन करोड़ का ही कलेक्शन ओवरसीज़ से अभी तक आया है कल एंड ऑफ the day तक, तो इतनी ज़्यादा अच्छी कलेक्शन ये मूवी करते नजर आ नहीं रही है। इसी के साथ अगर मैं टोटल नेट इंडियन कलेक्शन आज का बताऊं, आज एंड ऑफ the day तक कितना हो जाएगा, तो लगभग में लगभग ये मूवी पहले नौ दिन में आज एंड ऑफ the day तक साढ़े पच्चीस करोड़ कमा लेगी और ग्रॉस से हो जाएगा साढ़े इकतीस करोड़ और पूरी दुनिया से ये मूवी आज साढ़े पैंतीस करोड़ का ह्यूज ह्यूज कलेक्शन करते नजर आ रही है। तो वही चीज़ अक्षय कुमार की ज़बरदस्त कंटेंट के साथ ये मूवी उतनी ज़्यादा कलेक्शन नहीं कर पा रही है। बस एक ही कारण है कि लोगों के पास अब पैसे की कमी हो गई है, क्योंकि यस यार हर महीने इतनी मूवीज़ कोई नहीं देख सकता। बजट इन्हें बनाना पड़ता है, एक नॉर्मल फैमिली को, एक मिडिल क्लास फैमिली को अपना बजट बना के रखना पड़ता है। नेशनल डे में देख लिया नाइन्टी नाइन रुपीज़ टिकट होने के बाद भी इतनी अच्छी कलेक्शन आई। अगर ऐसे प्राइस हो जाते हैं तो यस इन्हें बहुत अच्छा रेस्पॉन्स देखने को मिल जाएगा। बात करें दूसरी फिल्म यानी Fukrey 3 की, तो भाई साहब ये तो अमेजिंग कलेक्शन करते जा रही है। इनके लिए तो कोई ना वर्किंग डे रुकावट बनता नज़र आ रहा है, ना mission raniganj, ना जवान। ये अपना कलेक्शन जितनी इसकी पोटेंशियल है ये उतनी कमाई करते नज़र आ रही है और रोज़ कमाई करते नज़र आ रही है। तो मैं box office collection की बात करेंगे, इस मूवी को पहले मैं बताऊंगा कि बजट कितने में कंप्लीट किया गया है। इस मूवी का खर्चा था 45 करोड़ का और पहले तीन दिन का मैं अगर इसका कलेक्शन बताऊं तो 28 करोड़ हो चुका था नेट इंडिया से। और इसी के साथ ये मूवी फर्स्ट वीक जब कंप्लीट करा था तो छियासठ करोड़ की ह्यूज कलेक्शन के साथ इस मूवी ने कंप्लीट किया था। इसी के साथ पहले 11 ही दिनों में मूवी का टोटल कलेक्शन 77 करोड़ का हो चुका था नेट इंडियन कलेक्शन के मामले में। सेकेंड वीक की जब इसने ख़त्म किया, सेकेंड वीक जब इसका एंड हुआ तो मूवी 15.27 करोड़ ओनली सेकेंड वीक में कमाई करी थी। फर्स्ट वीक का कलेक्शन इसमें जुड़ा नहीं है। और पहले दो हफ्तों में मतलब end of the second week ये मूवी 81.29 करोड़ का huge huge collection net India से कर चुकी थी। ग्रॉस कलेक्शन वहीं हो चुका था 96.50 करोड़ का और ओवरसीज से ये मूवी 13.50 करोड़ के सिर्फ ओवरसीज से ला चुकी थी। इसी के साथ दूसरा हफ्ता कंप्लीट करते हुए मूवी ने पूरी दुनिया से एक करोड़ की कमाई कर ली थी।
एक सौ की कमाई आंकड़ा है
एक्चुअल आंकड़ा है 109.50 करोड़, इसे आप 110 करोड़ भी मान के चलो approximately.
दस करोड़ भी मान के Approximate world wide के बारे में बात करें कमाई
World wide box office collection के बारे में बात करें तो दोगुनी कमाई ये मूवी कर चुकी है। तो यस, इसे ब्लॉकबस्टर का हिट का टैग इसने ले लिया है। बात करें कल डे 16 यानी नेशनल सिनेमा डे में कैसी ग्रोथ रही, तो इस मूवी ने भी ज़बरदस्त, मतलब ये जो बहती गंगा थी इसमें भी इसने भी ज़बरदस्त तरीके से हाथ धोया है, जैसे mission raniganj और जवान ने धोया था।
ले लिया बात करें कल कैसे मूवी ने
तो कल एंड ऑफ the day तक नेट इंडियन कलेक्शन पाँच करोड़ की कमाई करते नजर आई और टोटल नेट इंडियन कलेक्शन कल एंड ऑफ the day तो हो गया था 86.29 करोड़ का।
जवान ने कल एंड ऑफ कमाई करते नजर हो गया था नाइन से
और कल पूरी दुनिया से ये मूवी सात करोड़ का कलेक्शन करते नजर आ रही थी।
करते नजर आ रही कल एंड
ग्रॉस से कल एंड ऑफ the day तक हो चुका था 100 करोड़ के क्लब में इस मूवी ने एंट्री मार ली थी ग्रॉस कलेक्शन के मामले में। और पूरी दुनिया से कल फ्राइडे में, मतलब नेशनल सिनेमा डे में एंड ऑफ the day तक 116.50 करोड़ का huge huge collection कर चुकी थी।
और पूरी दुनिया फ्राइडे एंड ऑफ zero collection
अगर 117 करोड़ भी कह दें तो कोई दो राय नहीं है, क्योंकि अप्रॉक्सीमेटली ये आंकड़ा उतना ही बनता है।
कोई दो राय नहीं अप्रोक्सीमेटली ही बनता है।
बात करें आज यानी सत्रहवें दिन कैसी ग्रोथ है, तो यस आज तो सैटरडे है, आज तो और भी धमाल मचाएगी, सैटरडे ऑफ रहता है और कल संडे का वैसे ही एडवांटेज इसको मिलने वाला है, क्योंकि बहुत सी जो रनिंग ऑडियंस है, जो वर्किंग ऑडियंस होती है, जो मंडे टू फ्राइडे काम करती है, भैया संडे ऑफ है तो यार आज ये फुल डे मस्ती करेंगे और यही इनका फैमिली प्लानिंग भी होती है।
बात करें आज यानी तो सैटरडे मिलने वाला रनिंग ऑडियंस है तो यार
और Fukrey 3 पूरी फैमिली फ्रेंडली मूवी है, तो यस ये यहाँ पर ज़बरदस्त धमाल मचाएगी ही मचाएगी।
प्लानिंग भी होती है और फ्रेंडली मूवी है ये
फर्स्ट चॉइस या सेकंड चॉइस हो सकती है, क्योंकि mission raniganj, Fukrey 3 दोनों फैमिली फ्रेंडली मूवी हैं।
mission दोनों फैमिली फ्रेंडली मूवी
तो आज एंड ऑफ the day तक ये मूवी लगभग कमाई करते नजर आ रही है साढ़े चार करोड़ और ग्रॉस से साढ़े पाँच करोड़ आता दिख रहा है।
तक
पूरी दुनिया से ये मूवी आज छः करोड़ कमाती दिख रही है।
कमाती आज एंड
तो आज एंड ऑफ the day तक टोटल नेट इंडियन कलेक्शन पहले सत्रह दिन का कितना हो जाएगा, 90.80 करोड़, ग्रॉस हो जाएगा 106 करोड़ और पूरी दुनिया से ये मूवी आज 122.50 करोड़ का ह्यूज ह्यूज कलेक्शन आराम से कर लेगी।
कितना हो जाएगा एट हो जाएगा ये मूवी वन हंड्रेड ज़ीरो का ह्यूज आराम से कर
बात करें लीजेंडरी फिल्म जवान की, जो आज अड़तीसवें दिन में एंट्री मार चुकी है, कल सैंतीस दिन कंप्लीट करके भाई साहब अमेजिंग ग्लोरी, अमेजिंग लेगेसी।
जवान आज में एंट्री मार सैंतीस दिन करके अमेजिंग
ये मूवी आज अड़तीसवें दिन में भी आते आते इन इन दोनों मूवी की बराबरी तो कर ही रही है, बल्कि एक बार के लिए खदेड़ने तक की ताकत रख रही है।
आते आते
तो आज जवान की बात करेंगे, जवान ने कितनी कमाई कर ली है, कल नेशनल सिनेमा डे में कैसी ग्रोथ रही है इसकी, तो भाई साहब ज़बरदस्त ग्रोथ रही है।
बात करेंगे कमाई इसकी तो भाई साहब ज़बरदस्त
तो box office collection अगर मैं आपको बताऊँ तो फर्स्ट वीक मूवी ने शानदार तरीके से कंप्लीट किया था, फास्टेस्ट तीन सौ करोड़ की कमाई करते हुए सिर्फ हिंदी में तीन सौ सत्ताईस करोड़ और पूरी दुनिया से छह सौ साठ करोड़ ये मूवी कंप्लीट कर चुकी थी।
शानदार सत्ताईस कंप्लीट कर
पहले दो हफ्ते इस मूवी ने ज़बरदस्त तरीके से कंप्लीट किया और चार सौ छियासठ करोड़ का ह्यूज कलेक्शन सिर्फ हिंदी से किया और नेट इंडियन कलेक्शन के मामले में ये मूवी पहले दो हफ्तों में पाँच सौ बीस करोड़ के क्लब में एंट्री मार चुकी थी।
कंप्लीट चार सौ छियासी दो में एंट्री मार।
फास्टेस्ट 500 करोड़ की क्लब में एंट्री मारने वाली ये नंबर वन ग्रॉसर मूवी बन चुकी थी बॉलीवुड सिनेमा की और हिंदी सिनेमा की। पूरी दुनिया से ये मूवी पहले दो हफ्तों में ही 922 करोड़ का ह्यूज ह्यूज आंकड़ा अपने खाते में रख चुकी थी और ज़बरदस्त तरीके से ग्रॉसिंग कर रही थी, ज़बरदस्त तरीके से बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर रही थी। इस बीच अगर कोई भी मूवी आ रही थी तो वो उनका नाम ही नहीं आ रहा था। इवन कितने ट्रेलर चले गए, कितने मूवीज़ ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर आई, वेब सीरीज निकल कर आई, लेकिन कोई भी जवान की रेस को नहीं झेल पाई, जवान के नाम के सामने कोई भी ना टिक पाई, किसी को भी इतनी पॉपुलैरिटी नहीं मिली। वही चीज़ जब जवान चल रही थी किसी का भी नाम आ ही नहीं रहा था। इस बीच मेकर्स ने गलती ये कर दी कि जवान के सामने अपना कंटेंट रिलीज़ कर दिया, बल्कि नहीं करना था।
नहीं करना
बीसवें दिन तक आते आते ये मूवी ज़बरदस्त तरीके से कमाई कर चुकी थी।
तरीके से कमाई कर बीस दिन
उन्नीसवें बीसवें दिन में ग्रोथ थोड़ा स्लो देखने को मिली। हाँ, वर्किंग डेज में यहाँ पर ग्रोथ स्लो देखने को मिल रही थी, लेकिन ऐसी भी नहीं कि एक करोड़ से नीचे। भाई साहब वर्किंग डे में भी सात से आठ करोड़ की कमाई, नौ दस करोड़ की कमाई करते नजर आई है।
में भी सात
और हॉलीडेज में तो ये मतलब सैटरडे संडे में तो ज़बरदस्त कमाई करी ही थी।
करते नजर आई है।
तो पहले बीस दिन में पाँच सौ पंद्रह करोड़ सिर्फ हिंदी से आया।
कमाई करी
टोटल नेट इंडियन कलेक्शन पाँच सौ इकहत्तर करोड़ आ चुका था। पूरी दुनिया से एक हज़ार बाईस करोड़ ये मूवी कंप्लीट कर चुकी थी पहले बीस ही दिन में।
दुनिया से एक बाईस करोड़ बीस ही दिन
इकतीसवें दिन जब मूवी ने कंप्लीट किया, सैटरडे और संडे का फुल फ़ायदा उठाया इकतीसवें और बत्तीसवें दिन में, और ज़बरदस्त तरीके से पहले बत्तीस दिन में 626 करोड़ सिर्फ सिर्फ नेट इंडियन कलेक्शन से कंप्लीट किया था और ओवरसीज से आ चुका था 376 करोड़, ग्रॉस वही हो चुका था पहले बत्तीस दिन का 741 करोड़, और पूरी दुनिया से पहले बत्तीस दिन में 1117 करोड़ के क्लब में एंट्री मार चुकी थी।
कंप्लीट फ़ायदा उठाया इकतीसवें दिन में
फास्टेस्ट 1000 करोड़ तो कंप्लीट इसने करा ही था। उसके बाद नंबर वन मूवी बनी है बॉलीवुड सिनेमा की जिसने 1100 करोड़ के क्लब में एंट्री मारी है।
इसने कराई मूवी एंट्री मार
कोई भी मूवी का इतना दम नहीं लग रहा है, मात्र एक मूवी कर सकती है इस रिकॉर्ड को अपने नाम। कौन? मैं रोज कह रहा हूँ टाइगर थ्री, बस वही है, उसी में ही इतना पोटेंशियल है, क्योंकि वायरफ वालों का जो एटीट्यूड है टाइगर थ्री को लेकर ज़बरदस्त एटीट्यूड है। बाय गॉड खुले सांड की तरह वो लोग आगे निकल रहे हैं। इवन वर्ल्ड कप का जो सबसे बड़ा खतरा था उसके लिए, उसको भी एक एडवांटेज अपॉर्चुनिटी के रूप में वो इस्तेमाल कर रहे हैं। इसी के साथ अगर मैं डे थर्टी सिक्स की बात करूँ तो डे थर्टी सिक्स में सिर्फ हिंदी से आया था पिचहत्तर लाख का कलेक्शन, और ये मूवी पहले छत पहले छत्तीस ही दिन में सिर्फ हिंदी से 569.50 करोड़ का कलेक्शन कर चुकी थी, और पूरी दुनिया से ये मूवी 1125 करोड़ का ह्यूज ह्यूज कलेक्शन कर चुकी थी पहले छत्तीस ही दिन में।
की बात हिंदी से आया था और ये पहले से ये मूवी करोड़ का
बात करें कल यानी फ्राइडे की, यानी कल नेशनल सिनेमा डे की, यानी कल सैंतीसवें दिन कैसी ग्रोथ रही, तो भाई साहब अमेजिंग ग्रोथ रही।
यानी
सैंतीस दिन पुरानी मूवी और इतनी ज़्यादा अच्छी कलेक्शन, जबकि सामने Fukrey 3 बैठी है, mission raniganj बैठी है, जबकि इन दोनों मूवी के रिव्यू कहीं भी निगेटिव नहीं है, बहुत पॉजिटिव रिव्यू हैं।
पुरानी मूवी इतनी ज़्यादा
उसके बावजूद भी, इतनी पुरानी मूवी होने के बावजूद ज़बरदस्त कलेक्शन करते नजर आई है जवान।
बावजूद के बावजूद नज़र आई है।
तो ओवरऑल ऑक्यूपेंसी अगर मैं कल की बताऊं तो 40 से 42% की रही है।
और कल हिंदी से साढ़े चार करोड़ आया। वही मैं कह रहा हूं कि दोनों मूवी के कंधे से कंधा मिलाकर इस मूवी ने ज़बरदस्त कलेक्शन किया है। ऑफिशियल आंकड़ा जब आएगा तो मे बी शायद रानीगंज के ये रिकॉर्ड को बीट डाउन कर देगी, Fukrey 3 को तो नहीं कर पाएगी, लेकिन कल कलेक्शन के मामले में mission raniganj को बीट डाउन कर सकती है। तो तीनों लैंग्वेज का हो चुका है अभी तक, मतलब कल एंड ऑफ the day तक 4.55 करोड़ ह्यूज ग्रोथ। इसी के साथ टोटल हिंदी से ये हो चुका था कल एंड ऑफ the day तक पाँच सौ चौहत्तर crore, total net Indian collection छः सौ चौंतीस करोड़ और ग्रॉस कलेक्शन रहा है कल कितना साढ़े पाँच करोड़। पूरी दुनिया से कल कितना आया साढ़े छः करोड़। और पहले सैंतीस दिन का कल एंड ऑफ the day तक हो चुका था ग्रॉस कलेक्शन सात सौ इक्यावन करोड़, ओवरसीज से आ चुका है थ्री एट्टी वन करोड़। और इसी के साथ पूरी दुनिया से ये पहले सैंतीस दिन में 1131.70 करोड़ का अमेजिंग एंड ह्यूज मार्वलस आंकड़ा अपने खाते में रख चुकी थी। बात करें आज यानी अड़तीसवें दिन यानी आज सैटरडे की कैसी ग्रोथ है, तो भाई आज तो सैटरडे है, आज तो वैसे ही हॉलीडे है, तो आज तो वैसे ही ऊपर जानी ही जानी है इसकी ग्रोथ। आज भी ज़बरदस्त कमाई करेगी, कल भी ज़बरदस्त कमाई करेगी। तो इन दोनों में ना पूरा सिनेरियो बदलने वाला है। जो ये आंकड़ा अभी तक टच करने में इम्पॉसिबल लग रहा था, लाइक पूरी दुनिया से साढ़े ग्यारह सौ करोड़ ईजिली टच कर जाएगी, ईजिली टच कर जाएगी। तो अगर मैं आपको बताऊं तो आज की ऑक्यूपेंसी कितनी है ओवरऑल ऑल डे की, 18 से 20% की ऑक्यूपेंसी।
ओवरऑल
इसी के साथ नेट इंडियन कलेक्शन 3 करोड़ आता दिख रहा है, जिसमें सिर्फ हिंदी से ये मूवी 2.98 करोड़ की कमाई करते नजर आ रही है। साउथ में इसकी ग्रोथ बिल्कुल खत्म हो चुकी है, साउथ में पूरी खत्म हो चुकी है, क्योंकि अभी रवि तेजा की फिल्म चल रही है, उधर राम पोथिनेनी की दोनों वो भी फिल्म चल रही है, तो इन दोनों मूवी ने पूरी इसकी ग्रोथ खत्म कर डाली है। पूरी दुनिया से आज एंड ऑफ the day 4 crore की कमाई करते नजर आ रही है और सिर्फ हिंदी से पहले 38 दिन में आज एंड ऑफ the day तक 577 करोड़ हो जाएगा।
करोड़ हो जाएगा।
मात्र मात्र 23 करोड़ बचते हैं इस मूवी को 600 करोड़ कंप्लीट करने में सिर्फ हिंदी से, और ईजिली मैं कह रहा हूँ ईजिली टच कर जाएगी, चाहे लियो 19 तारीख को आ जाए, चाहे गणपत 20 तारीख को आ जाए, ये मूवी रनिंग थिएटर में 50 दिन तक चलने वाली है बाय गॉड।
इस मूवी आ जाए चाहे आ जाए ये
इसी के साथ पहले 38 दिन में आज एंड ऑफ the day तक ऑल इंडिया नेट कलेक्शन 637 करोड़ हो जाएगा और पूरी दुनिया से ये मूवी जवान आज एंड ऑफ the day तक 1135.70 करोड़ का ह्यूज ह्यूज कलेक्शन करते नजर आ रही है।
करोड़ हो जाएगा। दुनिया से ये एंड ऑफ करोड़ का आ रही है।
कल संडे है, कल भी अगर पूरी दुनिया से 5 करोड़ आ गया तो ये कितना हो जाएगा 1140 करोड़, और मात्र 10 करोड़ बचते हैं इसको 1150 करोड़ कंप्लीट करने में, तो वो ईजिली वर्किंग डेज में भी कंप्लीट कर जाएगी।
कल संडे
तो यहाँ तक मैंने आपको तीनों मूवी के डेटाज बता दिए।
कर जाए
अभी आप लोग बताएंगे कि कौन सी मूवी को आप ज़्यादा प्यार दे रहे हैं। अगर आपने तीनों फिल्में देख ली तो आपको बेस्ट मूवी कौन सी लगी, अपना एक्सपीरियंस जरूर हमारे साथ शेयर करके जाना।
शेयर करके
क्या जवान 1150 करोड़ ईजिली कंप्लीट कर जाएगी या 1200 करोड़ भी टच कर जाएगी?
टच कर किराए नीचे वो बता
जो भी आपकी राय है नीचे कम कमेंट बॉक्स पर जरूर बता के जाना। mission raniganj जो अभी मात्र 35 या 36 करोड़ में चल रही है, क्या ये मूवी 100 करोड़ भी टच कर जाएगी?
भी टच कर
आपकी क्या राय है नीचे कमेंट बॉक्स पर जरूर बता के जाना।
ज़रूर बता
Fukrey 3 ये मूवी अभी 125 करोड़ के आंकड़े पर चल रही है, क्या ये मूवी डेढ़ सौ करोड़ कंप्लीट कर जाएगी?
चल
जो भी आपकी राय है वो भी नीचे बता के जाना। तो जो भी आपकी राय है धड़ल्ले से खुला कमेंट है, आप जरूर बता के जाना। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।